हेलो व्यूअर्स, आशा है पूर्व में अपलोड किए गए वीडियोस आपके करके सीखना कार्यक्रम के लिए बहुत ही सहायक सिद्ध हुए होंगे। और आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद है कि आप सभी ने चैनल पर अपलोड गए किए गए वीडियोस को देखा भी है और उस पर आपके कमेंट्स भी मुझे मिलते रहते हैं। इसके लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। आज इस वीडियो के माध्यम से हम जानेंगे कि जीपी प्रथम ऐप को जब भी आप जीपी प्रथम ऐप पर कोई कार्य कर रहे हैं तो उस पर आपको क्या महत्वपूर्ण चीज़ों को ध्यान में रखना है, कौन-कौन सी ऐसी चीज़ें हैं, कौन-कौन से ऐसे कार्य हैं, और आपकी इंटर्नशिप अगर प्रारंभ हो गई है या प्रारंभ होने वाली है तब आपको किन चीज़ों पर बहुत ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत रहेगी। क्योंकि बहुत से मैसेजेस मुझे मिले हैं मेरे पहले वीडियोस में कि बहुत सारी चीज़ों को समझने के लिए कमेंट्स आ रहे थे आप लोगों के, तो उन सारे कमेंट्स को ध्यान में रखते हुए ही ये वीडियो मैंने बनाया है। सो आज के इस वीडियो में हम बात करते हैं, जब आपकी इंटर्नशिप अलॉट हो जाए, आपको विद्यालय अलॉट हो जाए आपके संस्थान के द्वारा, तब आपको क्या-क्या कार्य करने हैं। तो सबसे पहले तो आपको जो विद्यालय अलॉट हो उस विद्यालय से संपर्क करना बहुत ही ज़रूरी है। वहाँ के प्रभारी या प्रधानाध्यापक से आपको टेलीफोन के द्वारा, फ़ोन कॉल के द्वारा, एसएमएस के द्वारा उनसे संपर्क करने की आवश्यकता है। जो भी पत्र आपको अलॉट हो आपके संस्थान के माध्यम से, उस पत्र को उनसे साझा करें और उनसे छात्र छात्राओं के कॉन्टैक्ट नंबर को प्राप्त कर लें। उसके बाद आप दूसरे स्टेप पे अभिभावकों से संपर्क करेंगे। जो भी अभिभावक हैं जिनके नंबर आपको विद्यालय से प्रोवाइड कराए जाएंगे, वो आप अभिभावकों से बात करेंगे कि आप एक ऑनलाइन मोड में बच्चों के साथ जुड़ने वाले हैं पाँच सप्ताह के लिए, और उस पाँच सप्ताह में आप किस तरह की गतिविधियां करेंगे, इन सारी चीज़ों से उन अभिभावकों को अवगत कराना होगा। फिर छात्र छात्रा का बेसलाइन आकलन आपको करना है। ये पहले भी वीडियोस में बताया गया है कि तीन बार आकलन होना है, एक इंटर्नशिप के स्टार्टिंग में, एक मिड में और एक लास्ट में। तो शुरुआत में जब आप आकलन करेंगे और आकलन में भाषा और गणित के कुछ प्रश्न होंगे, कुछ मैसेजेस होंगे जो आप छात्र तक पहुंचाएंगे मोबाइल फ़ोन के एसएमएस के द्वारा या उनके व्हाट्सएप नंबर पर व्हाट्सएप मैसेजेस के द्वारा। तो आकलन करने के लिए भी आपको पुराने दूसरे वीडियोस हमारे चैनल पर पहले से ही डाले जा चुके हैं, भेजे जा चुके हैं। उन वीडियोस को देखकर आप समझ सकते हैं कि किस प्रकार से आकलन करना है और उनका डाटा भरना है।
उसके बाद आपको आकलन कर लेने के बाद डेली गतिविधि भेजनी होगी। जब आपका पाँच सप्ताह का इंटर्नशिप प्रोग्राम स्टार्ट हो जाए आपके कॉलेज के द्वारा या आपके डाइट के द्वारा, आपको वो एस एम एस डेली गतिविधि के भेजे जाएँगे और उन एस एम एस को आप बच्चों के साथ साझा करेंगे, उनको गतिविधि भेजेंगे। गतिविधि भेजने के बाद उनसे फ़ोन कॉल पे भी संपर्क करेंगे डेली। और ऐप पर सूचनाओं को भरने से पहले आप ऐप को ज़रूर अपडेट कर लेंगे, क्योंकि ऐप का अपडेटेड वर्ज़न आ गया है और अपडेटेड वर्ज़न पर अगर आप डेटा फिल नहीं करते हैं तब आपका डेटा सर्वर पर नहीं जाता है, आपका डेटा पोर्टल पर नहीं जाता है। वो केवल आपके मोबाइल में तो शो होगा कि आपने डेटा फिल कर दिया है, लेकिन वो पोर्टल पर शो नहीं होगा। तो आपको क्या करना होगा, आपको अपने ऐप को अपडेट करना होगा। तो हम देख लेते हैं ऐप को किस प्रकार से अपडेट करना है, उसको भी मैं आपको संक्षिप्त में बता देता हूँ। इसके लिए आपको जाना होगा प्ले स्टोर में, और प्ले स्टोर में आपको जाके जीपी प्रथम पार्टनरशिप, जो कि मेरे में पहले से ही ये है। अब मेरे में आपको ऑप्शन दिख रहा होगा ओपन का, इसको हम क्लिक करेंगे। दो ऑप्शन ऐप के नीचे दिख रहे हैं क्योंकि मैंने पहले से अपडेट कर रखा है, तो वहाँ पर ओपन का ऑप्शन दिख रहा है। अगर आपका ऐप अपडेट नहीं होगा तो वहाँ पर अपडेट का ऑप्शन आ जाएगा, जो कि ग्रीन बॉक्स में दिखाई दे रहा है। अगर आपको चेक करना है कि आपका अपडेटेड वर्जन कौन सा है, क्योंकि जीपी प्रथम का जो अपडेटेड वर्जन है वो 7.7 है, तो जहाँ पर व्हाट्स न्यू लिखा हुआ है उसके सामने एरो है, एरो पर हम क्लिक करेंगे और ऐप की पूरी इन्फॉर्मेशन ओपन होकर आ जाएगी। नीचे ऐप इन्फो में आप देखेंगे वर्जन दिखा रहा है 7.7 वर्जन है, और जो कि अपडेट किया था मैंने 28 सितंबर को, तो उसकी पूरी डिटेल्स आपको इसमें दिख जाएँगी। तो यदि आपका 7.7 वर्जन है तो आप बहुत इजीली इसको यूज़ कर सकते हैं। अब मान लीजिए कि आपने गलती से कोई ऐसा डेटा आपने फिल कर दिया है, तो उसके लिए ऐप को मैंने खोल लिया है। जब आप अपने ऐप पे लॉगिन करते हैं जीपी ऐप पर, तो इस तरह का एक पेज खुल जाता है आपके सामने। अब यहाँ पर मुझे दिखा रहा है टोटल स्कूल थ्री, जबकि स्कूल तो एक ही होगा, एक ही विद्यालय से हमें आठ से दस बच्चों को सेलेक्ट करना है, और मैंने यहाँ पर तीन स्कूल इंटर कर दिए हैं, क्योंकि पूर्व में हम डमी डेटा पर फिल कर रहे थे और डमी डेटा पर सीखने के लिए फिल कर रहे थे, और तीन स्कूल मैंने ऐड कर रखे हैं। अब मान लीजिए आपने भी इस तरह के, आपके पास भी पहले आपने कोई और स्कूल चूज़ किया हो, तो उसको आप कैसे हटाओगे बेसिकली ये मैं बताना चाहता हूँ इसमें। तो आपके सामने ये स्कूल की लिस्ट ओपन हो गई है, जो कि मेरे द्वारा पहले से चुने गए हैं, तीन स्कूल हैं। इनको डिलीट करने के लिए मुझे किसी भी स्कूल पर सबसे लास्ट जो दिख रहा है पीएस, उसको मुझे मान लीजिए डिलीट करना है, तो उसको मैं लेफ़्ट स्वाइप करूँगा इस तरह से, और ये ऑप्शन खुल के आ जाएगा डिलीट हाइड का। तो मेरे लिए ये एक्स्ट्रा स्कूल है तो मुझे इसे डिलीट करना है, तो इसको मैं यहाँ से डिलीट कर दूँगा। डिलीट कर, जैसे ही डिलीट पर क्लिक करते हैं वैसे ही added by mistake, school reallocated, school not part of partnership, other, कुछ भी आप इसमें से डाल सकते हैं। यानी एडेड बाय मिस्टेक मैं ये मानता हूँ, मैं पहले ऑप्शन को चूज़ कर रहा हूँ और ओके कर देता हूँ, तो ये देखिए रेड हो गया। अब हम शिंक कर देंगे, जैसा कि हमें कोई भी डेटा फिल करने के बाद शिंक करना होता है। ऊपर माई स्कूल्स थ्री के बगल में आप देख रहे होंगे गोल चक्र एक बना हुआ है, दो एरो है, इसी पर क्लिक कर देंगे और ये सिंकिंग डाटा प्रोसेसिंग हो रही है। और अभी ये विद्यालय थोड़ी देर में ही सिंक होकर मेरे ऐप से हट जाएगा और वो पोर्टल से भी मेरे डेटा से हट जाएगा। तो आप दे आप देख रहे होंगे सिंक होने के बाद ये दो एरो पर क्रॉस का निशान आ गया है और डेटा सिंक होने के बाद दो विद्यालय बचे हैं। वैसे हमारे पास केवल एक विद्यालय रहना चाहिए, ये मैं एग्जाम्पल तौर पर आपको समझा रहा हूँ। आपको एक ही विद्यालय से आठ से दस बच्चे लेने हैं। अब मान लीजिए कि आपने विद्यालय के अंदर कोई डेटा गलत भर दिया हो पहले से या ट्रायल में भरा हो, तो आपको फिर उस विद्यालय पर, मैं पहले विद्यालय पर क्लिक करता हूँ और ये सारा डेटा जो हमने फिल किया था वो दिखने में आ रहा है, क्या-क्या डेटा हमने फिल किया था, सारे कोडिंग और सारी चीज़ें आ रही हैं। अब हाउस होल्ड के लिए जहाँ पर वन लिखा हुआ है उसमें हाउस होल्ड का डेटा है और असेसमेंट का डेटा जहाँ पर बी एल लिखा हुआ है वहाँ पर है। तो बेसलाइन हमारे द्वारा किया जा चुका है पहले से, बेसलाइन का दर डेटा हमें दिखाया जा रहा है। और अब जब हमें बेसलाइन का डेटा भरना है तो पहले हमने डमी डेटा पर क्लिक करके भरा था, अब हमें इंटरवेंशन डेटा पर क्लिक कर कर भरना है। ये भी आपको ध्यान रखना है, जब भी आप डेटा फिल कर रहे हो तो आप हमेशा इंटरवेंशन डेटा पर ही क्लिक करें, क्योंकि आपकी इंटर्नशिप अब प्रारंभ हो चुकी होगी या होने वाली होगी। तो इंटरवेंशन डेटा पर क्लिक करके आप असेसमेंट के पूरे प्रोसेस को, जैसे कि पहले वीडियो में बताया गया है, उस प्रकार से आपको करना है। अब मान लीजिए आपने हाउस होल्ड ही गलत भर दिया हो या हाउस होल्ड में आपको चेंज करना हो, तो जो भी हाउस होल्ड आपका है पुराना, इंसर्ट करने के लिए तो नीचे प्लस के निशान पर हम क्लिक करके, जैसे कि ये प्लस का निशान हमने क्लिक किया तो ये सारी चीज़ें हाउस होल्ड से संबंधित सारा सूचनाएँ, जैसे कि पहले आपने डमी डेटा में भरते समय सीखा है, वैसे ही सारी सूचनाएँ इसमें भरने के बाद डेटा को सेव कर देना है। तो ये तो आपको जब आप ऐड कर रहे हो परिवार को तब करना है। मान लीजिए ऐड करने के बाद कोई आपसे गलती हो गई है कि आपने गलत परिवार को ऐड कर लिया या डेटा गलत हो गया है, तब आपको ये करना चाहिए कि आप उस पर्टिकुलर डेटा को डिलीट कर दें। तो उसको डिलीट करने के लिए देखिए क्रॉस का निशान दिख रहा है, जहाँ पर कॉल लिखा हुआ है और मोबाइल नंबर है, उसके सामने ही क्रॉस का निशान है, उस क्रॉस के निशान को क्लिक करेंगे तो लिख के आ जाएगा are you sure you want to delete this data, यानी आप इस डेटा को डिलीट करना चाहते हैं। अगर आप यस पे क्लिक करेंगे तो ये डेटा डिलीट हो जाएगा, कैंसिल कर देंगे तो नहीं होगा। और फिर आप इसको यस पे क्लिक कर दें। डिलीट करना मैं इसलिए भी बता रहा हूँ कि कभी-कभी गलती हो जाती है हमें, या हमें फैमिली चेंज करनी होती है, हमारा जो छात्र है, छात्रा है, वो शायद हमें उतना सपोर्ट नहीं कर रहा है, या कोई ऐसी प्रॉब्लम आ गई कि आपको उसको चेंज ही करना है। अपनी इंटर्नशिप प्रारंभ करने से पहले ही आपने असेसमेंट के टाइम पर ही कोई गलत डेटा भर दिया या गलती हो गई, तब आपको उसको रिमूव करने के समय में ये करना है। अब ये भी रेड हो गया है और हमें अब इस डेटा को सिंक करना पड़ेगा, फिर ये यहाँ से हट जाएगा। सिंक करने के लिए वापस हमें जाना पड़ेगा और यही गोल दो एरो जो दिख रहे हैं उस पर हमें सिंक करना होगा। प्रोसेसिंग हो रही है सिंकिंग की, और जैसे ही सिंक हो जाएगा वो डेटा वहाँ से हट जाएगा। सिंक हो चुका है, सिंक सक्सेसफुली लिख के आ गया। अब हम देखते हैं, ये पी एस हसुआ पारा सेकंड में पहले एक दिख रहा था, अभी ज़ीरो दिख रहा है। हम इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर कॉलिंग डेटा में कोई डेटा नहीं है। तो इस प्रकार से आप यदि कोई गलत डेटा आपसे भर जा रहा है तो बहुत ही ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, आप अपने डेटा को एडिट कर लीजिए। तो बहुत ही महत्वपूर्ण है कि आप अपने सबसे पहले ऐप को अपडेट कर लें, 7.7 वर्जन है या नहीं है उसको चेक कर लें, क्योंकि अगर उस वर्जन में आप फिल नहीं कर रहे हैं डेटा तब आपके ऐप का डेटा पोर्टल पर, सर्वर पर नहीं जाएगा और आपके संस्थान और आपका जो कॉलेज है उसके पास भी डैशबोर्ड पे वो डेटा क्लियरली मेंशन नहीं होगा और आपका जो किया गया कार्य है वो केवल आप तक ही रहेगा और वो पोर्टल पर नहीं शो होगा। सो आपको अपने ऐप को अपडेट करने के बाद इस प्रकार से डेटा को फिल करना है और अगर कोई गलत डेटा फिल हो जाता है गलती से तब आप उसको डिलीट कर लीजिए, उसमें कोई भी दिक्कत नहीं। डिलीट करने के बाद देन आप जब स्टार्ट कर लें अपने इंटर्नशिप को, उसके बाद फिर डिलीट करने की आवश्यकता कोई ना हो, इस पर आपको बहुत ही ध्यान देकर डेटा को फिल करने की ज़रूरत है। तो ऐप में यही सारी अपडेशन है जिसको आपको कर लेना चाहिए अपने इंटर्नशिप को मेन इंटर्नशिप को प्रारंभ करने से पहले। अब हम बात करते हैं कि प्रतिदिन ऐप पर आपको सूचनाएँ भी भेजनी है। तो जब आप कॉलिंग डेटा भर लेंगे, सारी फैमिलीज़ का डेटा आप कलेक्ट कर लेंगे, तब आप डेली बच्चे को पाँच सप्ताह के इंटर्नशिप के दौरान गतिविधि भेजेंगे भाषा और गणित की, और उन गतिविधियों से संबंधित आप फीडबैक भी अपने ऐप में भरते रहेंगे डे बाय डे। तो आज हमने जाना है इस वीडियो में कि विद्यालय से हमें संपर्क करना है, अभिभावक से संपर्क करना है, बेस लाइन असेसमेंट कर लेना है। उसके अलावा हमें प्रतिदिन की गतिविधि भेजनी है बच्चे को जब हम इंटर्नशिप स्टार्ट करते हैं, और ऐप को अपडेट ज़रूर करना है, क्योंकि ऐप अपडेट नहीं होगा तो अब आपका डेटा नहीं जाएगा। और प्रतिदिन आपको ऐप पर सूचनाएँ भी अपनी फिल कर देनी है डे बाय डे। तो ये सारी चीज़ें करने के बाद आप अपने इंटर्नशिप को बहुत ही इजीली कंप्लीट कर पाएँ। तो आशा है कि आपको ये वीडियो कुछ सहायक ज़रूर सिद्ध होगा, क्योंकि इस वीडियो में हमने क्या-क्या अपडेट करना है और कैसे आपको स्टार्ट करना है उसके बारे में बात की है। हाँ, हमारा कम्युनिकेशन जितना भी बेहतर होगा, हमारी ट्रेनिंग, हमारी इंटर्नशिप उतने ही सरलता से कंप्लीट हो जाएगी, क्योंकि कम्युनिटी में आपको फ़ोन कॉल के द्वारा ही लोगों से संपर्क करना है, किसी से इंडिविजुअली जाके मिलने की आवश्यकता नहीं है। तो फ़ोन पे ही जब बात करना है तो हमारा कम्युनिकेशन इस तरह का होना चाहिए कि सामने वाले का रिज़ल्ट बहुत ही पॉजिटिव हो हमें लेकर और वो सपोर्ट करे हमें। तो बहुत ही पॉजिटिव तरीके से इंटर्नशिप करने के लिए आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएँ। आशा है कि आप इसी तरह से चैनल से जुड़े रहेंगे और आपको जिस तरह की क्वेरीज होगी वो ज़रूर आप वीडियो में कमेंट बॉक्स में ज़रूर टाइप करेंगे। तो सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।